कि बाल जड़ना और काला रंग इसके बारे में ऑप्सेशन मेरा नाम है डॉक्टर दीपक क्याएकर मैं मनोविकार सेक्स रोख सम्मोहन रहता वैसमिंग तक नहीं हूं महाराश्टे में मुंबेपुने अकुला यहां प्रैक्टिस करता हूं हम उड्लाइन कंसिल्डेशन करते हैं वीडियो कहसे रहता है तो यह वक्त करिब करीब उद्व तीज तीज साल का बहुत परेशान के उसके बाल जड़ रहे शुबह सुबह सुबह उटपर कंगी करता है काफी सारे बाल निकल आते वह फ़ैसी भी रात वह उसको रखता कि बह अधिए लड़की देगा गन्जे के साथ में कोई शायधी करें है लड़की लोग क्या कहेंगे ऐसे बार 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 विचार उसको आते रहते हैं अब उसके साथ साथ उसको ऐसा भी लगता है कि मैं इतना दिखन में गोरा नहीं हूं तो इसकार आछा हूं और अपने और एक कुरू में ठक जाता हूं विचार करते हैं, आटोमेटिक विचार आते रहते हैं, ऐसा रखता है कि अभी खुदकुशी कर दालो, यह विचार उनसे मतलब कैसा छुटका रहा हूं, बागी कोई विचार ही नहीं बस यह विचार आता हूं, बागल जैसा बिल्कुरूँ यह Obsessive Compulsive Disorder का बहुत ही अच्छा एक्जामपल है, उसमें वो डॉक्टरों कंसल भी करता है, किसको कंसल किया दॉक्टरों की तो उसको अच्छा भी लगता है कि चलो कोई क्रीम लिखके देंगा, थोड़ा सा रंग काला है तो, यह बाल नहीं जाएंगे, उसको मैंने बोला कि ठीक है, जो है वो है, उसका मिनिक तो नहीं ऐसा लगा है कि मैं दिखने में अच्छा नहीं हूँ, मेरे बाल जड रहे है, इसका मतलब ऐसा है कि मुझे कोई लड़की मेरे से शादी नहीं करेगी, इसका मतलब यह है कि मैं दिखने में बहुत ही ठीक नहीं हूँ, इसका म अनेक अलग अलग विचार आ रहे हैं यह विचारों की शुंखल आये कि जो आ रही है और क्या विचार कर सकते हैं दूसरे और क्या विचार आ सकते हैं और आपको विचार कर सकते हैं कि जो आपको पावर देंगे और क्यों से विचार है कि जो आपको एनर्जी देंगे या पुछ आफी बड़े बड़े लोग है जो गंजे हो गए एक बाल भी ऊपर ने तभी बहुत फेमस लोगा ऐसे कितने सार एक्जामपल है बहुत सार लोग है कि जो ब्लैक है दिखने में एक दम ही और तभी भी वो फिल्म स्टार बने हुए या अच्छे-छाए हिरो बने कि ठीक है जो है वो है अभी क्या जो है वो है उसको मदल नहीं सकते समझो बाल जहने की बिमारी उसको भी रोक नहीं सकते ठीक अभी क्या कर सकते रंग ठीक नहीं कर सकते अभी क्या कर सकते कभी सारी एक्ट्रेस दिखने में काली थी तभी वो मेकप कर दी ती उसका भी उनने क तो जो हुआ है उसके बारे में ना वीचार करते हुए अभी हम में क्या कर सकता हूँ कि इससे फूचर में अच्छा हो जाएंगा उसके बारे मैं आख सोचना है बहुत थेरेपी उसको मैंने दिया बहुत ही अच्छा लगने लगा कुछ दिन के बाद में आता है कि मैं फालतु मेरे इतने साल मैंने गमा दिये इतना सोचते बैठा वह विचार आ रहे हैं यह सोचता नहीं था और कुछ कि future शुचता था कि future में क्या संभव है तो में मेरी लाइब ऐच्छी कर सकता था तो यह संभव उसके लिए हुआ जब उसने rational therapy rational thinking लेना चालू किया hypnotherapy से उसने वियो लाइज रंच धैल और साथ-साथ मैं उसको anti-obsessive दवाई भी लिया सभी का भड़ी मारजे वहां तो काफी उसका अच्छा लगने लगा यह आपको अच्छा लगा जो लोगों को शेर करो थैंक्यू बेरी मच्छ गूगल स्टोर से आप डॉक्टर केर कर यह नाम का एप डाउनलोड कर सकते हैं और यह एप में आप फ्री का वानलोड़ है।